4.4 न्यूलेंड्स का अस्टक सिध्धान्त न्यूलेंड्स लौ ओफ ओक्टिव्स डोबे राइनर के प्रयासों ने दूसरे रसायनग्यों का ध्यान इसोरा करशित किया कि तत्वों के गुण धर्म उनके परमाणू भार से संबंधित होते हैं इसी क्रम में ब्रिटिश वग्यानिक जौन अलेक्सेंडर न्यूलेंड्स 1837 से 1898 ने अस्टक का नियम दिया जिसके अनुसार यदि तत्वों को उनके बढ़ते परमाणू भार के क्रम में विवस्थित किया जाए तो वे इस प्रकार क्रमबध हो जाते हैं कि एक निश्चित अंतराल के बाद उनके गुणों की पुन्रावरिती होती है और प्रतेक आठमे तत्व की विशेशताएं या गुण धर्म पहले तत्व के गुण धर्म से मिलते हैं उन्होंने इसकी तुलना संगीत के सुरू से की इसलिए इसे अस्टक का सिध्धान्त कहा जाता है इसे उन्होंने सबसे कम परमाणुभार वाले तत्व हाइड्रोजन से प्रारम किया तथा 56 तत्व थोरियम पर समाप्त किया डोबे राइनर त्रिकनियम के असफल होने के पश्चात तत्वों को वर्गी कृत करने का अगला प्रयास ब्रिटिश रासायनग्य न्यू लंड्स द्वारा किया गया उस समय तक 56 तत्वों की खोज की जा चुकी थी उन्होंने सभी तत्वों को उनके बढ़ते हुए परमानु भार के क्रम में विन्यस्त किया तथा पाया की प्रतेक आठ्वे तत्व के गुणधर्म पहले तत्व के गुणधर्म के समान होते हैं इसकी तुलना उन्होंने संगीत के साथ सुरों से की इसलिए यह वर्गी करण न्यू लेंड्स का अस्टक सिध्धान्त कहलाता है हाला कि इस वर्गी करण में कई विसंगतियां है इसकी प्रमुख विसंगति यह है कि न्यू लेंड्स 56 तत्वों में से केवल कैलसियम तक तत्वों को व्यवस्थित कर सके इसके बाद तत्वों के द्वारा समान गुण धर्म प्रदर्शित नहीं किये गए बाद में कई ऐसे तत्वों की भी खोज हुई जिन्हें न्यूलेंड स्वर्गी करण में इस्थान नहीं मिला था इसलिए इस वर्गी करण को सफलता नहीं मिली क्या आप जानते हैं? भारती संगीत प्रणाली में साथ सुर होते हैं सा, रे, ग, म, प, ध, न, पाश्चाते संगीत में ये सुर हैं दो, रे, मी, फा, सो, ला, टी प्रतेक आठवा सुर पहले सुर जैसा होता है तथा वह अगली पंक्ती का पहला सुर होता है इन सुरों की सहता से संगीत की रचना की जाती है नूलेंड्स के अस्टक में हाइडरोजन और फ्लोरीन के गुणधर्म समान थे फ्लोरीन हाइडरोजन के बाद आठमा तत्व है इसी तरह लीथियम और सोडियम में समानता है नूलेंड्स की सार्णी में कई विसंगतियां पाई गई जैसे यह केवल 56 तत्वों तक ही सीमित थी वो इसमें नए तत्वों के लिए कोई रिक्त स्थान नहीं था यह सिद्धान केवल केलसियम तक ही लागू होता था क्योंकि केलसियम के बाद आठमें तत्व के गुणधर्म पहले तत्व से नहीं मिलते थे कुछ तत्व जिनके गुण समान नहीं है उन्हें एक ही समूह में इस्थान दिया गया जैसे आयरन के रसाइनिक गुण धर्म ऑक्सीजन तथा सलफर से नहीं मिलते अतह इस नियम के अनुसार भी तत्वों का सफल वलगी करण नहीं किया जा सका 4.5 लोथर मेयर का परमाणू आयतन वक्र लोथर मेयर्स एटोमिक वोल्यूम कर्व जर्मन वग्यानिक लोथर मेयर 1835 ने तत्वों के परमाणू भार तथा परमाणू आयतन के मध्य ग्राफ बनाया उन्होंने देखा कि वक्र में सोडियम, पोटेशियम और रुबीडियम तत्वों वक्र के उच्चितम शिखर पर तथा फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन चड़ाओ के बीच स्थित हैं मैगनीशियम, केलसियम आदी धात्वे वक्र में घटाओ वाले भागों पर तथा बेरिलियम, बोरोन, कार्बन, अलुमीनियम आदी धात्वे वक्र के निम्नतम बिंदों पर इस्थित हैं इसके आधार पर उन्होंने देखा कि समान गुणों वाले तथ्व वक्र में समान इस्थानों पर इस्थित हैं अर्थात तथ्वों के परमानु आयतन उनके परमानु भार के आवर्ती फलन, periodic function होते हैं जब लोथर मेयर के द्वारा परमानु आयतन और परमानु भार के आधार पर तत्वों का वर्गी करण किया गया उसी दोरान मेंडेलिफ द्वारा परमान उभार और तत्वों के भौतिक एवं रासायनी गुणधर्मों के आधार पर वर्गी करण सरल रूप में प्रस्तुत किया गया लोथर मेयर ने तत्वों के गुणधर्मों के लिए आवर्ती शब्द का उप्योग कर मेंडेलिफ को एक दिशा दी जिससे मेंडेलिफ को अपनी आवर्सार्णी बनाने में सहायता मिली